Hello friends, मैं हूं केपी सिंह, आप देख रहे हैं मेरा चैनल Padhoge To Badhoge। अगर आप सीखना चाहते हैं रोज कुछ नया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि आप तक पहुंचे वीडियो सबसे पहले। तो मैं लाया हूं आपके लिए class 10 exercise 1A का Part 3, जिसमें हम लोग शुरू करने वाले हैं क्वेश्चन नंबर 8 से। तो फटाफट चल देते हैं क्वेश्चन नंबर 8 पर और देखते हैं क्या कह रहा है। तो देखिए क्वेश्चन नंबर 8, किसी परेड में 616 सदस्यों वाली एक सेना की टुकड़ी को 32 सदस्यों वाले एक आर्मी बैंड के पीछे मार्च करना है। दोनों समूहों को समान संख्या वाले स्तंभों में मार्च करना है। उन स्तंभों की अधिकतम संख्या क्या है जिसमें वे मार्च कर सकें? तो लिखेंगे कि पहली टुकड़ी में पहली सेना की टुकड़ी में जवानों की संख्या 616, दूसरी सेना की टुकड़ी में जवानों की संख्या बराबर 32। अब कह रहा है कि अधिकतम कितने स्तंभ बनाए जा सकते हैं ताकि ये आगे पीछे खड़े हो जाएं। तो हम क्या करेंगे, इनका मासा ले लेंगे। तो लिखेंगे 32 और 616 का मासा।
यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका से। तो यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका से कैसे, देखिए बत्तीस से भाग करेंगे 616 को, तो बत्तीस कम बत्तीस, उतर के आ गया, इससे हासिल ग्यारह, ग्यारह में से दो गए नौ, यहाँ हुआ पाँच, पाँच में से तीन गए दो, ये उतर के आ गया छः। अब देखिए किससे कट जाएगा, आठ तिया चौबीस, नौ तिया सत्ताईस, तो नौ बार जाएगा। तो देखो नौ दूनी अठारह, हासिल लगा एक, नौ तिया सत्ताईस, एक अट्ठाईस, तो सोलह आठ बच गया। अब ये शेष आठ आया है तो इस आठ से हम बत्तीस को भाग करेंगे, तो आठ चक्कू बत्तीस, ये पूरा पूरा कट गया। अतः मासा बराबर आठ। तो हम कह सकते हैं तो स्तंभों की अधिकतम संख्या बराबर आठ। क्लियर है? तो इस तरीके से हम लोग इस क्वेश्चन को लगा सकते हैं। उम्मीद करते हैं कि आपको बहुत अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा। अगर मेरा बताया हुआ आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि इसी प्रकार से आपको वीडियो प्राप्त होती रहे। और जब भी आप चैनल पर स्टडी करें तो कोई बढ़िया सा कमेंट आप ज़रूर भेजें जिससे आपको गिव अवे का लाभ प्राप्त हो सके, जिसमें मैं टॉपर बच्चे को दो मोबाइल गिफ्ट करूंगा। चलिए फटाफट से बढ़ जाते हैं क्वेश्चन नंबर नौ की तरफ। क्वेश्चन नंबर नौ में क्या कह रहा है, यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका का प्रयोग करके दर्शाइए कि धनात्मक पूर्णांक का वर्ग किसी पूर्णांक m के लिए थ्री एम और थ्री एम प्लस वन के रूप का होता है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, यहाँ पर मान लेंगे, माना ए कोई धन पूर्णांक है। तो यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका से हम इस ए को क्या लिख सकते हैं, यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका से किसी पूर्णांक को हम क्या लिख सकते हैं, ए बराबर थ्री क्यू प्लस आर लिख सकते हैं, जहां आप जानते हैं कि आर का मान क्या क्या संभव है, जीरो, एक, दो। आर के मान तीन संभव हैं, जीरो, एक और दो। अब देखिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले लिखेंगे यदि आर बराबर जीरो तो three Q plus zero A बराबर थ्री क्यू, दोनों पक्षों में वर्ग करने पर, तो दोनों पक्षों में जब हम वर्ग करेंगे तो क्या हो जाएगा, ए स्क्वायर बराबर नौ क्यू स्क्वायर, दोनों पक्षों में वर्ग कर दिया। अब ध्यान से देखिए, ए स्क्वायर बराबर नौ को हम लिख सकते हैं थ्री और ब्रैकेट में थ्री क्यू स्क्वायर, जहां एक सेकेंड, इसको हम लोग बाद में लिखेंगे। देखिए तीन तीन नौ लिखा हुआ है ना, ये यहाँ पर देखिए नौ था, ध्यान से समझ लीजिए, और यहाँ हमने तीन अलग कर लिया, तीन अलग कर लिया, तो तीन तीन नौ वही लिखा हुआ है। अब देखिए हम क्या करेंगे कि ए स्क्वायर बराबर थ्री एम और लिखेंगे जहां एम बराबर थ्री क्यू स्क्वायर। ठीक है, अब देखिए ये हमारा पहला रूप आ गया है, ये हमारा पहला रूप आ चुका है। प्रश्न में यही कह रहा है कि किसी संख्या का वर्ग थ्री एम के रूप का होता है। अब दूसरे रूप में चलते हैं, शेषफल को उठाते हैं, एक पुट करते हैं तो लिखेंगे यदि आर का मान जीरो ना होकर पहले जीरो लिया था, आप कितना लेंगे, एक लेंगे। यदि आर बराबर एक, यदि आर का मान एक है तो ए बराबर थ्री क्यू प्लस वन, दोनों पक्षों में वर्ग करने पर, दोनों पक्षों में वर्ग करेंगे तो क्या हो जाएगा, ए स्क्वायर बराबर थ्री क्यू प्लस वन का होल स्क्वायर, अर्थात ए स्क्वायर बराबर nine Q square plus one plus six Q. देखिए कैसे किया ये भी बता रहे हैं। सबसे पहले A square plus B square plus two A B. अब यहाँ पर इसको क्रम से लगाएंगे, ए स्क्वायर बराबर nine Q square plus six Q plus one, A square बराबर थ्री क्यू कॉमन ले लिया, या हम कह सकते हैं केवल थ्री ले लीजिए, क्या ले लीजिए, केवल थ्री कॉमन ले लीजिए दो पदों से, तो यहाँ पर बचा तीन क्यू स्क्वायर प्लस तीन दूनी छः Q plus one, A square बराबर थ्री एम प्लस वन।
जहां m बराबर three q square plus two q. Clear है? अब समझिएगा, हमको दो रूप दे रखे थे प्रश्न में और वो दोनों रूप हमने क्या किए हैं, निकाल लिए हैं। अब हमको r का मान, तीसरा जो मान है हमारे पास, वो रखने की ज़रूरत नहीं है। अब हम सीधे सीधे लिख देंगे, अतः किसी धनात्मक पूर्णांक का वर्ग किसी धनात्मक पूर्णांक का वर्ग थ्री एम व थ्री एम प्लस वन के रूप का होता है। क्लियर? तो इस तरीके से हम इस प्रश्न को लगा सकते हैं। तो चलिए फटाफट बढ़ जाते हैं क्वेश्चन नंबर दस की तरफ। बिल्कुल ऐसा ही क्वेश्चन है, बहुत ध्यान से समझिएगा। ये क्वेश्चन थोड़े से टफ लगेंगे, जब आप दो से चार बार क्वेश्चन को पढ़ लेंगे तो यही क्वेश्चन आपके लिए बहुत आसान हो जाएंगे। यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका का प्रयोग करके दिखाइए कि किसी धनात्मक पूर्णांक का घन, अभी हम लोगों ने वर्ग किया था, अब यहाँ घन कह रहा है, nine m, nine m plus one और नाइन एम प्लस एट के रूप का होता है। तो सबसे पहले हम क्या लिखेंगे, यहाँ पर जो रूप सिद्ध करना है वो लिख लेते हैं, nine m, nine m plus one और नाइन एम प्लस एट, ये तीन रूप हैं। इन तीनों रूप को भी हम सिद्ध करने वाले हैं। तो यहाँ पर लिखेंगे माना ए कोई धन पूर्णांक है, तो यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका से, यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका से क्या बनेगा, समझिएगा ध्यान से। यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका से किसी भी धन पूर्णांक को हम किस रूप में लिख सकते हैं? ए बराबर थ्री क्यू प्लस आर के रूप में लिख सकते हैं, जहां आर का मान एक कॉमा दो जीरो से स्टार्ट करेंगे, जीरो कॉमा एक कॉमा दो हो सकता है। अब हम सबसे पहले जीरो उठाएंगे तो लिखेंगे यदि आर बराबर जीरो तो ए बराबर three Q plus zero, A बराबर थ्री क्यू। दोनों पक्षों में घन करने पर ए क्यूब बराबर थ्री क्यू का क्यूब, तो ए क्यूब बराबर सत्ताईस क्यू क्यूब, ए क्यूब बराबर सत्ताईस में हम क्या करेंगे, नाइन बाहर ले लेंगे, थ्री क्यू क्यूब ऐसे छोड़ देंगे। अब ए क्यूब बराबर नाइन एम लिख देंगे इसको और कहेंगे कि जहां एम बराबर थ्री क्यू क्यूब है। ठीक है, तो इस तरीके से इसका पहला रूप आपके सामने आ चुका है।
अब हम लोग दूसरे रूप की तरफ बढ़ेंगे। तो चलिए इसका सेकंड रूप बनाते हैं। कैसे बनाएंगे, आर की जगह पर एक रख देंगे, ठीक है। तो देखिए यदि आर बराबर क्या लिखेंगे, यदि आर बराबर एक तो ए बराबर थ्री क्यू प्लस वन। अब लिखेंगे दोनों पक्षों में घन करने पर, तो ए का क्यूब बराबर थ्री क्यू प्लस वन का होल क्यूब। तो क्या बनेगा जाकर, ए क्यूब बराबर तीन तिया नौ तिया सत्ताईस Q cube plus one plus three A B, क्या बन जाएगा थ्री ए बी, तो तीन तिया नौ क्यू। अब देखिए ए क्यूब बराबर सत्ताईस क्यू क्यूब प्लस नौ Q plus one, A cube बराबर नौ कॉमन ले लेंगे तो नौ तिया सत्ताईस क्यू क्यूब प्लस नौ से नौ बाहर आ गया तो केवल बचेगा क्यू, और इन दोनों पदों से ही हमने नौ कॉमन लिया, ये ध्यान रखिएगा, तीसरे पद से नहीं लिया है इसलिए प्लस लगाकर वन। ए क्यूब बराबर नाइन, इसको हम एम बोल देंगे, प्लस वन, जहां आप बता दीजिए कि एम के बराबर क्या है, एम बराबर है three Q square cube plus Q, three Q cube plus Q. ये आ गया हमारा सेकंड रूप। तो देखिए ये हम लोगों ने दूसरा रूप निकाल लिया है। अब हम लोग क्या करेंगे, फटाफट से चल देते हैं तीसरे रूप पर। आर का मान दो रखेंगे, आर का मान दो, यदि आर बराबर दो तो ए बराबर थ्री क्यू प्लस टू दोनों पक्षों में घन करने पर, जब हम दोनों पक्षों में घन करेंगे तो क्या बन जाएगा, ए क्यूब बराबर थ्री क्यू प्लस टू का होल क्यूब, तो बन जाएगा ए क्यूब बराबर सत्ताईस क्यू क्यूब प्लस आठ, A cube plus B cube plus three A B, तो तीन तिया नौ दूनी अठारह क्यू, तो ए क्यूब बराबर सत्ताईस क्यू क्यूब प्लस अठारह क्यू प्लस आठ। अब हम क्या करेंगे, इन दोनों से नौ कॉमन ले लेंगे क्योंकि प्रश्न में हमको नौ बनाने के लिए कह रहा है। ए क्यूब नौ कॉमन ले लिया तो नौ तिया सत्ताईस क्यू क्यूब नौ दूनी अठारह क्यू प्लस आठ ऐसे लिख लीजिए। तो ए क्यूब बराबर नौ एम प्लस आठ, जहां एम बराबर three Q cube plus two Q. क्या इतनी बात क्लियर है आपको? ये आ गया हमारा तीसरा रूप, जो हमसे प्रश्न में तीनों रूप पूछे थे वो तीनों रूप यहाँ पर आ चुके हैं। ये रहा तीसरा रूप। बस अंत में हम लोग लिख देंगे अतः किसी धनात्मक पूर्णांक का घन Nine m comma nine m plus one, nine m plus eight के रूप का होता है। अब देखिए जो ये धना ये हम लोगों ने अतः वाली लाइन लिखी है, ये आपको प्रश्न में मिल जाएगी। तो जो प्रश्न में मांगता है आपको वही लिख देना है। तो उम्मीद करते हैं कि आपको बहुत अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा। अगर मेरा बताया हुआ आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरे व्लॉग चैनल से जुड़ना चाहते हैं तो उसका लिंक भी मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, वहाँ से जाकर उसको भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो आज की क्लास में रखते हैं इतना ही, बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग।